नमस्ते काहिस क्या आल है सबसे ही चल रहा है आज हम बात करेंगे डेली मेट्रो फेस फाइव के बारे में अब आप में से जो लोग मेट्रो की नियूस फॉलो करते हो आप लोगो पता है कि फेस फॉर वी कंस्रक्शन स्टार्ट हो चुकी है तीन लाइन्स अप्रूव हो चुकी है तीन लाइन्स को अभी अप्रूवल नहीं मिला है उन तीन लाइन्स को जिनको अप्रूवल नहीं मिला है उन में से एक रिठाला से बवाना वाली जो लाइन है रिठाला से साड़ी नडेला वाली जो लाइन है बवाना होते वे जो जाएगी उस वाली लाइन के अपर थोरा सा अभी डावडोल मामला चल रहा है मैंने आपको मेट्रोलाइट वाले वीडियो में ये चीज़ बताई थी कि वो मेट्रोलाइट बनेगी instead of normal metro because of ridership issues and everything but ये है कि अभी दोनों options open है ये या तो normal metro ही बनेगी जो red line extension जिसको हम बोल रही है या फिर जो हो सकता है ये metro light project ही बन जाए बठा ये है कि phase 5 में जो कुछ वो आए है कुछ जो routes आए है according to DMRC जिनके पर planning चल रही है उस हिसाथ से देखा जाए तो हमें normal metro बनानी चाहिए अब ये मैं आपको phase 5 के जो मैं आपको कुछ projects बताने जा रहा हूँ उसके बाद आपको clear होगा कि मैं क्या करना चाहता हूँ and plus मैं आपको एक चीज़ आपको बता रहा हूँ इन में से कुछ भी final नहीं है because बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है कि जब phase आपका शुरू होगा जैसे phase 4 जब खतम होगा उसके बाद Delhi Metro की क्या stage होगी उसके basis पे चीज़े decide करी जाते है because मैं आपको एक चीज़ बताओ 2010 में phase 4 की पूरी planning हो चुकी थे आठ रूट्स बनाए गए थे आठ में से दो रूट्स हटा दिये गए उन में से छे रूट्स जो है उन में से तीन अप्रूव होए और तीनों की construction स्टार्ट हो चुकी है इस वीडियो को आप ये मान के चलिए कि ये अभी जो present वो है present जो situation है उसके साथ से और ये सिफ planning है इन में से अभी कोई भी चीज फाइनल नहीं है ये चीज़े आगे जाके change भी हो सकती है अब बात आती है कि phase 5 में क्या-क्या projects हो सकते है अब मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको phase 4 के projects पता है एक आपका indigo line बनेगी जिसको इंदरप्रस्ते इंदलोग तक बनाया जा रहा है ये line अभी अप्रूव नहीं हुई है एक लाजपद नगटू साकेट जी ब्लॉक वाली line है वह अभी अप्रूव नहीं हुई है एक रिठालाटू बवान है ये अभी अप्रूव नहीं हुई है ये तीनों अप्रूव नहीं हुई है कि फेस्वाइब में कौन-कौन से हम रूट्स देख सकते हैं फेस्वाइब में अभी तक ये बात चल रही है कि एक तो ये हो सकते है कि जो वालेट लाइन है जो कश्मीरी गेट से आपकी बललवगर तक जाती है उसको दोनों तरफ से एक्टेंड किया जाए दोनों तरफ से इन दे सेंस कश्मीरी गेट के आगे उसको हो सकता है वजीर अबाद तक एक्चेंड किया जाए और दूसरी तरफ जो है आपका बललवगर के थोरा सा आगे अगर हम जाएं तो हाला कि मैंने मैप अच्छी तरीके से नहीं देखा है बट यह चीज़ बोली जा रही है कि बललवगर से शॉट रस्ता पड़ेगा जेवर एरपोर्ट तक का जेवर एरपोर्ट आपको पता है नौईडा इंटरनाशन एरपोर्ट वन अफ़ बेस्ट एरपोर्ट बन रहा है कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होने वाली है तो उसको डेली मेट्रो से कनेक्ट करने के लिए सबसे closest रस्ता जो DMRC के पास है वो यह है कि वो वालेट लाइन को बल्लवगर से आगे extend करके जेवर तक ले जाए जैसे कि मैं आपको पहली वीडियो में बता है बट यह पहली possibility है कि वालेट लाइन को कश्मीरी गेट से वजीरबाद और बल्लवगर से जेवर तक extend के जाएगा ताकि वो फिर वजीरबाद से सीधर जेवर की लाइन बन जाएगी दूसरा जो चीज आई है phase 5 में वो यह आई है कि जो ग्रे लाइन शुरू हुई है दोहर का से नजबगर डिपो की उसको एक्सेंड करके नरेला तक ले जाए जाएगा अब मैंने आपको पहले एक चीज बोली थी कि रिठाला से नरेला वाली जो लाइन है वो मेट्रोलाइट बनेगी और ये भी बात है हो रही कि वो नॉर्मल मेट्रो बनेगी मैं एक चीज सोच रहा हूँ कि अगर ग्रे लाइन को आपको नरेला तक एक्सेंड करना है तो मेरे साफ से फिर दीमर्स को मेट्रोलाइट का जो प्लैन है रिठाला से नरेला का उसको ड्रॉप करके नॉर्मल मेट्रो ही बनानी चाहिए कि अगर मान लिजे कोई हूडा सीटी से बैठ जाए और सीधा वो नरेला चले जाए और वो भी पूरा घूम फिर के या मान लिजे पिंक लाइन से जो है वो एनस्पी वगएरा होते है फिर नरेला वगएरा जाए तो हो सकता है वो जो दो गंटे है दो गंटे है पचास पहुँच पाए नहीं पहुँच पाए ये सारे questions DMRC के मन में होते है प्लस कोई बललावगड से नरेला चला जाए तो ये सारे questions भी DMRC के मन में होते है विकास उनको ये भी देखना है कि जो फार्डेस्ट पॉइंट्स है उनके बीच में अगर कोई passengers जा रहे हैं तो उनको इ DMRC को ध्यान रखनी बहुत जरूरी होती है तो रूड प्लैनिंग में कि ये भी चीज आती है DMRC में अब बात आती है कि जहां तक ग्रे लाइन एक्स्टेंशन की जो मैं आपको बात बोली अगर हम नरेला तक ग्रे लाइन को एक्स्टेंड कर रहे हैं तो मेरे साथ से नॉर् एक इंटेचेंज हो जाएगा तो जिन लोगों को ब्लू लाइन से आपका नरेला जाना है उनके लिए वो रस्ता शॉर्ट हो जाएगा तो ये तो खेर DMRC वाले ही प्लाइन कर सकते हैं बिकोज मैं कोई सिविल इंजीनियर या कोई मेट्रो को रूट प्लैनर नहीं हूँ मै एक आज़ा पैसेंजर ही वो दे सकता हूँ सजेशन वगड़ा दे सकता हूँ तो दूसरा रूट जो प्रोपोस्ट हो ये है तीसरा रूट एक प्रोपोस्ट है जजज़र जो एक हरियाना में एक जगे है वहाँ पे एम्स बन रहा है तो ये बात होई थी कि नजबगर मिफंडे छाए तले तक इसमें साइवर सेटी वार्टे का चौक और आपका ये साइवर सीटी के जो कुछ जो मेंट्रो स्टेशन सेन्स हैं उन मैंसे कोई एक मैट्रो सेषन इंटर जिश भी होरा यहU धुक्त ज इसके लाभा एक जो आप लोगो पता है कि पिक लाइन जो ह तो यह बात हो रही है कि उस चार्ड स्टेशन को आगे वाकपत तक जो एक्सेंड के जाएगा उसके लावा एक रूट जो मैंने आपको बताया था कि फेस फॉर में होना था बटा फेस फाइम में शायद होगा वो है यमना बैंक से सीधा लोनी सर्कल तक का यमना बैंक से लोन पहला बैसिस उसके यह होगा कि मैं 14-15 साल से डेली मेट्रो में ट्रावल कर रहा हूं दूसरा मैं दुनिया के अच्छे अच्छे देशों में घूम चुका हूं लंडन मेट्रो, न्यू यॉर्क मेट्रो, मेडरेड मेट्रो, प्राग की मेट्रो, सिड्नी, मेलबन, और दुबाई इन सब की मेट्रो में मैं खुमा हूं और इन सब की मेट्रो में जो मैंने देखा है वहाँ पर कैसे वो लोग हैंडल कर रहे हैं कैसे नेटवर्क उनका चल रहा है क्या है क्या है क्या नहीं है मैं उन सब चीजों को कंसेडर करके एक और डिली की मेट्रो वैसे एक चीज़ ध्यान रखनी चाहिए, कि आप जो वजीराबाद तक एक्स्टेशन कर रहे हो, वजीराबाद के पास ही आपका पिंक लाइन का वो बन रहा है, जो अभी मजलिस पार्क से मौचपुर वाला जो रूट है वो बन रहा है, तो मजलिस पार्क के बाद जो चार पर लिंक ज़रूर हो ताकि pink और wallet line का एक interchange और हो जाए तो पहला मेरा suggestion तो ये रहेगा कि wallet line extensions ज़रूर होने चाहिए दूसरा मेरा suggestion ये रहेगा जैसे कि मैंने आपको grey line के extension के लिए बोला कि अगर आप उसको नरेला तक खीच रहे हो ग्रे लाइन को तो आप फिर फेस फोर में रिठाला टू नरेला जो है नॉर्मन मेट्रो बनाओ तीस तरह मेरा सजेशन यह है कि जो ग्रे लाइन हम लोग अगर द्वारका से नरेला तक खीचेंगे वाया नजब कर वगेड़ा तो उसको अगर DMRC चाहे तो ऐसा भी कर सकते हैं कि द्वारका से दूसी तरफ एक्सटेंड करके उसको डाबरी मोर या मजेंटा लाइन कर वो एक अगर यह पॉसिबल हो सकता है नहीं हो सकता बट तुखला का बाद से एरो सिटी वाली जो लाइन है जो कि सिल्वर लाइन कहलाई जाएगे जिसके अभी कंस्रक्शन चल रही है उस लाइन को एरो सिटी के आगे एक्सटेंड करके दो आरका से ग्रे लाइन से जोड़ो अब मेरको नहीं पता ही कितना पॉसिबल है कितना नहीं है बट DMRC जानते कि हो सकता नहीं हो सकता यह चीज़ मैंने DMRC को एक एमेल में भी लिख के भेजी थी कि फेस फाइब में जो है आप हो सके तो इन दोनों लाइन को आपस में जोड़ो दीजे और बाद में उसको नडिला तक एक्स्टेंड कर दीजे उसमें ये होगा कि आपका तुकलागाबाद से नडिला तक की सीदी लाइन बन जाएगी उसमें सबसे बड़ा एड्वानटेज यहोगा जो लोग नरेला से आए है उनको भी जो है एरपोर्ट की कनेक्टिविटी मिल जाएगी उनको फरीदाबाद की कनेक्टिविटी मिल जाएगी छटारफूर मंदिर एक इंटचेंज आएगा उसकी भी फेचलिटी मिल जाएगी तो यह एक ब्लू लाइन भी बीच में जा रही है, यह होना चाहिए, तो यह चीज हम लोग कर सकते हैं, अगला मेरा सजेशन यह रहेगा कि जो अगर नजवगर से नडेला एक्स्टेंड हो रही है तो उसके बीच में एक एंटरचेंज स्टेशन मुंडका की ग्रीन लाइन प की बात चल रही है, या तो उसी लाइन को एक्स्टेंड किया जाए, या उस लाइन को एक्स्टेंड नहीं करना तो मेरे साथ से तो उस लाइन को एक्स्टेंड कल जादा बेटर है, उसको आप साइबर सिटी, हुड़ा सिटी सेंटर और साइबर हाव अगरा होते हुए, सब्सक्राइब काुल सब्सक्राइग, भो सफेасपार मंधर पाइग्ट सब्सक्राइगा नंद से ने किया भोगां मुणडका भी बनने के बाद पर फेसपोर मुणोbinी, mensen पीरागरी अभी स्टेशन अंडर कंस्रक्शन है, जो जनकपुरी वेस्ट के आगे बनेगा, पीरागरी जाएगा फिर पीरागरी से मुंड का जाएगा, तो बेटार है कि आप बाटा चॉक से ही उसको कनेक्टिविटी एक दे, और प्लस ये जो सारी लाइन्स है ना, आपकी इन सब के जो लास्ट के जो स्टेशन से रिठाला हो गया, रिठाला की जगे चलो आप बवाना भी कर सकते हैं, रिठाला हो गया, आपका हुड़ा सिटी सेंटर हो गया, द्वार का सेक्टर 21 हो गया, ये मुंड का बहादुर्गार हो गया, या आपका बाटा चॉक हो गया, एक लाइन ऐसी भी होनी चाहिए जो इन सारी स्टेशन्स को कनेट करें बिकॉज सारा जो भी ट्रैफिक है वो सब कालकाजी मंदिट के थूरू जाएगा या फिर लाजपतनगर के थूरू जाएगा हाला कि नोड और मजेंटा और पिंक लाइन से बहुत वह हो गई है बहुत कन्विनेंस हो गई बट आइधिंग यह अगर किया जाए तो और अच्छा होगा तो गाइस यह मेरे कुछ सजेशन्स थे फोर डेली मेट्रो फेस फाइब तो अगर आपके भी कोई सजेशन्स है तो प्लीज कॉमेंट में जरूर लिखेगा अभी यह सब लाइन्स जो है प्रपोज्ड है मेरा यह वीडियो बनाने का भी मेन मोटेब यह था कि फेस फोर खतम होगा 2024 तक तो अभी क्या है अभी DMRC ड्रॉइंग बोर्ड पर है तो अभी यह वीडियो जो है अगर DMRC मेंसे कोई देख रहा है तो उनको एक रफ आइडिया मिल रहा है फ्रॉम पैसेंजर एंड प्लस समवन हो हैस्ट्रेवल इन ग्लोबल मेट्रो सिस्टम्स लंडन मेट्रो मैंने बहुत एक्सेंसिफली घूमी है और मैं आपको एक चीज़ बताऊं को सक्सेस्वल बनाने के लिए दो चीज़ सबसादा जरूरी है एक लाइन्स जितनी जाद ह और एक इंटरचेंज सेशन जितने जाद हूँ तो मैंने जो भी चीज़ा जो भी सजेशन दिये वो इन दोनों चीज़ों को ध्यान में रखके ही दिये